प्यार का तुम थी मैं था बहार एक खिल उठी थी उस दिन मौसम था बरसाद का खुशी थी ना कोई गम था दो दिल मिले थे उस दिन बगीचा था फूलों का महग थी फूलों का भंडार था मौबबत के दो फूल किले थे उस दिन सवेरा था धुंद का सूरज की रोशनी से इंद्र धनुष दिख रहा था इश्क के दोर की सुभा हुई थे उस दिन तारों से सजा चान था दिन था मुलाकात का हुआ प्यार का इजहार था उस दिन सिलसिला था प्यार का तुम थी मैं था प्यार और सिर्फ प्यार था उस दे तो एक लिखा है कि ये मेरी खाली जिंदिगी को बर जाना बस इतना कुछ तुम कर जाना मैं मर्ज तुम दवा बन जाना मेरी बेगुनाही की गवा बन जाना मैं सुर्थ तुम संगीत बन जाना, मेरे बोलो का गीत बन जाना मैं जिस्म तुम परचाई बन जाना, मेरे कलम की शाही बन जाना मैं रास्ता तुम राही बन जाना, मेरे मेहनत की कमाई बन जाना मैं अवडी, तुम इंट्रेस्ट बन जाना, मेरी अच्छी फोटो की पिंट्रेस्ट बन जाना मैं दिन तुम रात बन जाना, मेरे सावन की बरसाद बन जाना मैं व्यर्थ, तुम खूपसूरत बन जाना, मेरी इच्छा से बड़ी जरूरत बन जाना बस इतना कुछ तुम कर जाना मेरी खाली जिन्दिगी को पर जाना जब कोई लड़की किसी लड़के की जिन्दिगी में आती है तो वो अमना कृदार उतल लेता है और कभी वो नहीं बन पाता जो कभी था ना उसके साथ ना उसके जाने के बाद तो लिखाएगी, उन्होंने बुलाया, हाँ आते हैं, कुछ कह रहे हैं, चलो सुन के जाते हैं, कुछ पूछा, चलो सब बताते हैं, हसना है, चलो जोकर बन जाते हैं, हसना है, चलो जोकर बन जाते हैं, गम है, चलो हम वीर हो जाते हैं, कहीं घूमना है, चलो घूम के आते हैं, फिर हसना है, फिर जोकर बन जाते हैं, यह आखरी लाइन सुनना, क्या कहा बहुत हुआ, चलो हम जाते हैं, तो एक है कि ये थोड़ा कह रहा है कि महबूब अपने हातों से लाया है हमें तो जहर वी रास आया है कि महबूब अपने हातों से लाया है हमें तो जहर वी रास आया है वो थोड़ा सहम रहा है पिलाने में हमने हाथ पकड़ के मूँ पे लगाया है तो एक जिन्दीगी पे लिखाता है ये सुनाता हूँ कि शुक्रिया इस जिन्दीगी का जो हम जी रहे है कि शुक्रिया इस जिन्दीगी का जो हम जी रहे है मौत तो एक मन्जिल है जिसका कफन हम सी रहे है और रास्ता तो साफ है कि रास्ता तो साफ है बस उचा नीचा सफर है गम की इस दुनिया में खुशी का भी छोटा सा एक घर है और दस्तूर है पुराना कि दस्तूर है पुराना तिल्ली से चिंगारी चिंगारी से आग लगाना पहले किसी का दिल दुखाना फिर बाद में बस्ताना हर बात से मुकरना और कहना कि हर बात से मुकरना और कहना कि जमाना क्या कहेगा फिर अपनी बात मनाने का इन पे बहाना क्या रहेगा और जिस जवानी का गरूर था तुम्हें वो भी एक दिन ठल जाएगी ये समय की घड़ी है बगली ये नकभी रुकी है नकभी रुक पाएगी और आज वो दिन है कि आज वो दिन है जिस दिन हमने अपने जिस्म और रू को इस कफन के साथ सी लिया है शुकरिया जिंदगी आज हमने तुम्हें पूरी तरह जी लिया है तो एक last, एक quote है मैंने सुना था, मतब पढ़ा था कहीं तो मैं चाहता हूं सुनाना मैं सोचा तो वहां लिखा था कि जो लड़ता है गीता कुरान के लिए वो पढ़ता नहीं और जो पढ़ता है वो लड़ता नहीं Thank you